असलाम अलेकुम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेश और आज हम जी डब्यू बेसिक में लेसन नमबर 24 के ओपर डिस्कास करेंगे आज के इस लेसन हम जी डब्यू बेसिक में देखेंगे क्या आप इंप्लाइ सेलरी शीट को कैसे बनाते हैं तो इसके लिए मैं प्रोग्राम उपन करता हूं और पस यहां पर उपन है software काम करना है जी काम क्या करते हैं जी मैं यहां पर लिखता हूं 10 10 प्रिपियर एंप्लाइज सेलरी शीट पंटी में CLS थर्टी में क्याता हूं जी आन्पुट आन्पुट एंप्लाइज नेम एंप्लाइज नेम कहां पर स्टोर होगा जी और जहां तक मुझे जोड़ते में से पेस्ट करता हूं जड़ते बाता हूं पंटी में करता हूं इज अजग्फंप्लाइज यर्टी इंप्लाइज आन्पूर कि आवाजे कि अब देखते हैं कि जी कहां था कि यह 90 तक मैंसे यहां फिस तर करता हूं कि इंप्लाय नेम्स और उसके लाव में यहां पर आप दूँगा डैजिंगनेशन डैजिंगनेशन आगया है डैजिंगनेशन कहां पर स्टोर होगा जी डीएस में फिर बीएस में में रपस्किया होगा जी स्टोर बेसिक सेल्री बेसिक सेल्री स्टोर होगी पर यहां पर बेसिक सेल्री के बादे डीएस टीए टीए के जी टोटल आउंसिस total launch is a total deduction total deduction total deduction at TD okay and natural is coming remove 30 ke baad review ho ga ji 40 phir ho ga ji 50 60 70 80 okay us ke baad hata ji 80 me print karunga kya chiz salary salary sheet 100 me print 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 110 me print employee name and here is a page copy paste here is you know 120 130 140 150 150 यहां तक यहां तक यहां आगे TAD और 150 तक अब निव दुबारा अब यहां पर जो निकालने क्या करना जी दुबारा मैंने 160 जो है 160 मैंने क्या करना है PRINT PRINT निकालने OK SPANNING आगे थे PRINT निकालने और 170 में क्या करना है जी फिरिंट निकालने किसी इसका total salary total salary का फिरिंट निकालने equal to ts 180 में क्या करूँगा एक को complete होगा प्रोग्रेम अब देखते हैं हमने क्या क्या सबसे पहले इंपूट employee name employee name जब हम input देंगे तो वो में ns में save हो जाएगा designation ds में save हो जाएगी basic पे bs में save हो जाएगी total nouns जब देंगे वो ta में और total deduction जोगी वो td में salary sheet है salary sheet में फिर मिरे पस क्या print हो गया आएगा सामने सारा print निकल के आएगा यह मेरे पस आएगा employee name यह सारी चीज़ मेरे पस सामने जाएगी और print में total salary मेरे पस आजाएगी F5 press करता हूं इसके लिए क्याते employee name अली बल्के में तैमूर designation रिजनेशन के निटाइप कर रहा चाहने नमबर टाइप कर रहे 123 बेसिक सेलरी 16,000 फो इसंपल टोटल नॉंस 2000 फोर इसंपल टोटल डिटेक्शन 1000 डिटेक्ट हो जाते है salary इस अब यहां पर salary sheet है employee ने तैमूर designation फोर इसंपल यह one basic salary 12,000 total loans 2000 deduction 1000 salary is equal total salary यहां पर कह रहे है यहां इसने total salary क्यों नहीं दी है क्योंकि यहां पर total हो गया जी 12,000 तूथ होई आज इस तरह मैं यहां पर सेम सेम कर दी है आप यहां से change करके देखे क्योंकि यहां पर designation जो 12,000 पर ने दिया आप देखें 12,000 ते तूथ है यह देखें तो तक्रीट हो जाता है यहां से इस तरह तो आपने क्या करने का आपने यहां पर अप्लाय करके देख लेना है तो आपको यहां पर complete detail मिल जाएगी देखते हैं कुछ चीज रहती तो नहीं हमारी हमने देखते हैं एक चीज है यहां पर हमने एक चीज छोड़ दिये जी चीज हमने क्या छोड़ी है total deduction है और उसके बाद हमने एक चीज छोड़ दिये क्या हमें यहां पर बताता हूं आपको यहां पर total deduction के बाद है 70 के बाद for example में करता हूं जी 75 चीज मैंने छोड़ी है जो ts total salary is equal to bs basic salary plus total loans minus td यह चीज मैंने छोड़ दिये अब देखें कितनी बड़ी गलती कर दी है एक 5 प्रेस करता हूं यहां फिर इंप्लाय ने उस्मान designation one print a six already 12000 total loans thousand डिटेक्चन फाइफ अंडर्ड तैमूर 16,000 2,000 फाइफ अंडर्ड ओके टोटल सेरी देखिए आप इसने बता दिये डिटेक्चन करके हर चीज करके इसने यहां पर सामने आपको क्लियर बता दिया आपकी टोटल सेरी देखिए तो यह जी अपस आज का लेसन था उमीद है आपको इसकी समझ आई होगी इंचल आप नेक्स लेसन में मिलेंगे तब तक अपने खियाल रखेगा अपनी दौाओं में याद रखेगा खुदा हाफेज झाल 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 झाल